स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे instance के बारे में कि किसी resource के लिए instance वर्ड का क्या मतलब है, ये क्या होता है। तो आइए इसको डिस्कस करते हैं। जो instance होता है किसी भी resource का, वो एक बॉक्स के थ्रू डिनोट किया जाता है और उस बॉक्स में resource एलोकेशन ग्राफ का जो बॉक्स होता है resource का, जैसे ये बॉक्स है तो ये instance को शो कर रहा है और इसका जो इसके अंदर जो डॉट है वो इसका instance लेवल है, ठीक है, वो इसका instance लेवल बताता है। आइए इसको एक ग्राफ के थ्रू हम लोग समझते हैं कि ये एक ग्राफ है, resource एलोकेशन ग्राफ है। इसमें चार रिसोर्सेज हैं, R one, R two, R three और आर फोर, और तीन प्रोसेस हैं पी वन, पी टू और पी थ्री। अब जो पी वन से जो एज जा रहा है हमारा आर वन की ओर, वो ये बता रहा है कि पी वन ने रिक्वेस्ट सेंड की है आर वन को यूज़ करने के लिए, और जो आर वन से जो एज निकला है are to के लिए, इसका मतलब है कि आर वन हमारा अलॉट हो गया है पी टू को, और ये आर वन केवल एक ही resource को हमारा अलॉट हुआ है, इसलिए इसके इसके बॉक्स के अंदर केवल एक डॉट है, मतलब इसका instance लेवल वन है। मतलब ये एक डॉट हमें ये बता रहा है कि ये आर वन केवल एक ही प्रोसेस को अलॉट हुआ है इस पूरे प्रोसेस के दौरान। जो ये तीन प्रोसेस हैं उन तीनों प्रोसेस को दौरान केवल जो आर वन है वो केवल एक प्रोसेस को ही अलॉट हुआ है। और जबकि यहाँ पे जो हमारा are to है, इसमें देखिए इसका instance में दो डॉट हैं, मतलब जो इसका instance नंबर ऑफ instance है वो टू है, और ये किसको किसको अलॉट हुआ है, आर पी टू को अलॉट हुआ है और पी वन को। इसका instance लेवल टू है। और इसी तरह अगर हम resource फोर की बात करते हैं तो resource फोर जो है हमारा वो तीन प्रोसेस को अलॉट हुआ है, मतलब कि जो एक प्रोसेस है उसका instance ये बताएगा कि वो कितनी प्रोसेस को अलॉट होगा एक कंप्लीट प्रोसेस के दौरान। तो इसी तरह आर वन का यहाँ पे instance हमारा वन है, आर थ्री का हमारा भी वन है, are to का हमारा टू है क्योंकि ये दो प्रोसेस को अलॉट हुआ है, और आर फोर का हमारा जो instance है वो तीन है। ठीक है, इसका मतलब instance का मतलब है कि एक जो हमारा resource है वो कितनी प्रोसेस के काम आएगा या कितनी प्रोसेस को वो अलॉट होगा, उसको हम instance बोलते हैं।